नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का कार्यपत्रक 27 में। और आज हम आंकड़ों का प्रबंधन करेंगे दिल्ली तथा सिक्किम से रिलेटेड आर्ट रिलेटेड जो क्वेश्चंस या प्रोजेक्ट आपको दिया गया है उससे रिलेटेड मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस करेंगे। पिछली बार बच्चों आपने मंडल आर्ट देखा था, उसमें आकृति कुछ अलग थी, ये भी मंडल डिज़ाइन है। इस मंडल डिज़ाइन को आपको अपनी कॉपी में बनाना है और तालिका को टेली चिन्ह के द्वारा पूरा करना है। तो इन आंकड़ों को हम दंड आलेख द्वारा भी निरूपित करेंगे। तो कैसे मंडल डिज़ाइन में गणित ढूंढा जाता है, पिछली बार आपने उसमें विभिन्न प्रकार की आकृतियाँ ढूंढी थी। आज हम आकृति भी ढूंढेंगे, उसको टेली चिन्ह से भी दिखाएँगे और आकृति की संख्या यानी बारंबारता भी हम निकालेंगे और उसके बाद दंड आलेख में भी इसको निरूपित करेंगे। हो गया ना बहुत सारा काम, चलो शुरू करें। तो सबसे पहले इस तरह की आकृति को आप देखो, ये कितनी है यहाँ पर। तो गिनती शुरू करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो ये हमारे पास नौ है। इसको हम टेली चिन्ह में कैसे दिखाएंगे? जब भी आपको टेली चिन्ह बनाने हो बच्चों तो एक, दो, तीन, चार ऐसे बना के पांचवें से बंद किया जाता है, फिर छः, सात, आठ, नौ। तो ये रूल होता है कि चार ऐसे सीधे डंडे खींच के पांचवा ऐसे बनाया जाता है इस तरीके से, जो इनको एक बंडल के रूप में दिखा देता है। जैसे एक गट्ठर हो ना, तो ये तुम्हें इससे, इसकी सहायता क्यों ली जाती है? क्योंकि इससे गिनने में आसानी होती है। आगे आने वाले प्रश्नों में आप देखोगे जब बहुत ज़्यादा नंबर हो जाते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसे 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 भी बना के नौ लिखोगे तो उसे गिनने में कितना टाइम लगेगा। आप देखो इसको एक एक को गिनना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर देखते आप पढ़ पाते हो पाँच और चार नौ, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया नौ। समझ आया कि टेली चिन्ह क्यों बनाए जाते हैं? इनको मिलान चिन्ह भी बोलते हैं, टेली मार्क्स इंग्लिश में या मिलान चिन्ह हिंदी में बोला जाता है। तो अब उसके बाद दूसरी तरह की आकृति है जिसमें हमें ऐसे निशान नज़र आ रहे हैं, है ना। ये हमारे को ऐसे लग रहे हैं जैसे कि वर्गाकार आकृति है, हाँ, रोम्बस सम चतुर्भुज जैसी आकृति नज़र आ रही है। इसको हम गिनते हैं कि ये कितने हैं। तो यहाँ से गिनती शुरू करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह नज़र आ रहे हैं। तो उसके टेली चिन्ह कैसे बनेगी? पाँच का एक बंडल हो गया, चार ऐसे बनाए, पाँच, पाँच, दस, पंद्रह और एक सोलह, ठीक है, ओके। समझ आया ना आपको टेली चिन्ह किस तरह से बनाने, ये खास बात है, क्योंकि यहाँ पर हम एक एक नहीं गिन रहे, सारी आकृति एक प्रकार से है। जब बड़ी कक्षाओं में आ जाओगे तो उसमें आंकड़े इस तरह से होंगे कि एक एक टेली चिन्ह लगेगा आपका, फिर आप ये गिनती गिनते हो। यहाँ पर तो हम पहले गिनती गिन रहे हैं फिर टेली चिन्ह बना रहे है ना, उल्टा काम कर रहे हैं। वरना हमारा प्रश्न इस तरीके से होता है कि ये टेली चिन्ह बनाते हैं और इसकी सहायता से हम इसको गिनते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सब आकृतियाँ एक जैसी एक जगह पर हैं तो हमें गिनना थोड़ा आसान हो रहा है। अब हम ये त्रिभुज आकृति जो लाल रंग से बनी है इसको गिनना है। ये एक, दो, तीन, चार है, तो एक, दो, तीन, चार बनेंगे और चार लिख देंगे हम बारंबार आकृतियों की संख्या। अब इसको गिनते हैं वृत्त को। वृत्त देखो, एक तो ये बना हुआ है एक, फिर ये आ जाओ काले ये इससे बना हुआ दो, फिर बाहर आ जाओ तीन, फिर चार और फिर ये पाँच। ठीक है, तो ये एक, दो, तीन और ये चार और एक पाँच, पाँच बन गए ना। एक ये, दो, तीन, चार, तीन ये बने हुए ना, एक, दो, तीन और ये चार और एक पाँच। ठीक है, ये पाँच हो गए वर्ग, ये वृत्त आपके सर्कल्स पाँच हो गए। अब हमें क्या करना है, पहले टैली चिन्ह से हमने बनाया था और अब हमें इसे दंड आलेख में दिखाना है। तो इस सारी चीज़ में आपको क्या करना था, आकृतियों की पहचान करनी थी, उनको गिनना था और टैली चिन्ह में दिखाना था। तो गिनना तो आप सभी बच्चों को आता ही है, आकृतियों की पहचान भी आप लोगों को है। सिर्फ टैली चिन्ह आपने नया चीज़ सीखा है। टैली चिन्ह एक बार मैं फिर से बता दूं, टैली चिन्ह बनाने का यही तरीका होता है। फिर थोड़ा गैप करते हो, फिर ऐसे पाँच का बंडल बनता है। ठीक है, इस तरीके से बनता है, ये ध्यान रखना होता है, यही इसका तरीका है, कुछ और इसमें आप अलग नहीं कर सकते हो। अब हम इसको दंड आलेख में दिखा रहे हैं। दंड आलेख में एक वाई अक्ष पे बनाया जाता है, ऊर्ध्वाधर अक्ष है, इसमें हम आकृतियों की संख्या गिन लेते हैं। तो जैसे मैंने बीस तक गिनती लिख रखी है ऐसे करके, आप चाहे तो पाँच, दस, पंद्रह, बीस ऐसे करके ग्राफ पे स्केल बना सकते हो, क्योंकि नंबर्स बहुत ज़्यादा नहीं थे तो हमने सीधा एक, दो, तीन, चार, और इसको सरल बनाने के लिए भी मैंने इस प्रकार की गिनती ली। जैसे थोड़ी बड़ी कक्षाओं में हो जाओगे तो हम ज़ीरो, पाँच, दस ऐसे ऐसी भी हम गिनतियाँ लेंगे, पंद्रह, बीस, बीच वाले नंबर्स नहीं दिखाएंगे। ठीक है, अभी हमने एक एक नंबर यहाँ पर दिखाया है। अच्छा, एक्स अक्ष पे आप लोगों ने विभिन्न आकृतियों को दिखाया। अब दंड आलेख में क्या रहता है कि आप इनको बराबर दूरी पे दंड बनाते हो, मतलब दंड बनाने के अंदर आपको ऐसा नहीं करना होता कि एक चौड़ा बना दिया, एक पतला बना दिया, एक ऐसा चौड़ा बना दिया, ऐसा नहीं। आपको बराबर दंड आलेखों की जो ऊंचाई है वो तो अलग होगी, क्योंकि वो क्वेश्चन के हिसाब से होगी। जैसे हम देख रहे हैं यहाँ नौ ऊंचाई है, सोलह ऊंचाई है, ऊंचाई तो अलग होगी, लेकिन इनकी चौड़ाई सब हमें एक बराबर लेनी होती है। तो आप देख रहे हो सब मैंने दंड आलेख की चौड़ाई एक बराबर ली। जो बच्चा इस तरीके से अलग-अलग प्रकार की बनाएगा वो गलत हो जाएगा और आपको नंबर नहीं मिलेंगे। ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। तो अब हमने देखा कि ये पहला वाला जो था आकृति, ये नौ है, ये सोलह है, ये चार है, ये पाँच है। तो हमने इसको दंड को यहाँ पे नौ जितना ऊंचा बनाया, इस वाले को सोलह जितना ऊंचा बनाया, इसको चार जितना बनाया और इसको पाँच बनाया। ये पाँच आ रहा है, चार से थोड़ा सा ऊपर। ठीक है, और इसमें हमने आकृतियों को चिन्ह बना दिया अंदर कि ये किस आकृति के लिए दिख रहा है। तो विभिन्न आकृतियां हैं ये, और ये आकृति है, और यहाँ पे पैमाना हमने क्या है कि हर एक वर्ग इकाई में एक एक बढ़ता जा रहा है। ये आपका पैमाना है कि एक वर्ग इकाई में एक, एक इकाई आपका एक सेंटीमीटर बढ़ रही है। हम एक एक बढ़ाते जा रहे हैं, एक वर्ग इकाई में एक यूनिट हम बढ़ाते जा रहे हैं, एक इकाई में एक बढ़ रहा है। ठीक है, एक स्केल आपका एक तरीके से बढ़ रहा है। तो ये हमारा यहाँ पर पैमाना है। अच्छा, इसके बाद अपने अगले प्रश्न पे हम जाते हैं। यहाँ पर है Sikkim is the least populous and second smallest among the Indian state. A part of the eastern Himalayas, Sikkim is notable for its biodiversity, including alpine and subtropical climates, as well as being host to Kanchenjunga, the highest peak in India and third highest on the earth. The capital is Gangtok in the south eastern part of the state. अच्छा, अब ये सारा हमें क्यों लिख के दिया गया? ऊपर दिए गए पैराग्राफ को पढ़कर इसमें आने वाले अंग्रेजी के स्वर ए ई आई ओ की सूची बनाइए। अच्छा, अब हम इसमें पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे आई अक्षर नज़र आ रहा है, ये आई दिख रहा है, एक दो तीन आई, हाँ, ये ई दिखा, ये ए दिखा, तो हमें ऐसे कितने ए हैं कितने ई हैं ये पूरा गिनना है सारे को। ए ई आई ओ की सूची बना रही है। अंग्रेजी के स्वर ए ई आई ओ यू, ये कितने हैं आपको निशान लगाते जाना है। जैसे आई आया तो आई के आगे, जैसे ये एक आई आया तो आप आई के आगे एक ऐसे डंडा लगा देंगे, ठीक है। फिर दूसरा आई आया, दूसरा डंडा लगा देंगे, फिर तीसरा आई आया, तीसरा डंडा लगा देंगे, फिर यहाँ ई आया तो ई पे लगाया, फिर ए आया तो ए पे लगाया। इस तरह से टेली मार्क्स आपके काम करते। ओ आया तो ओ पे लगा दिया, पॉपुलस, यू आया फिर एक यू पे आ गया, फिर ओ आया एक और ओ पे लगा दिया, यू आया यू पे लगा दिया। इस तरीके से आपको चलते चलना है, ठीक है। ये मैं आपके लिए तैयार करके रखती हूँ, ये आपको गिनना है, इसे गिनने में बहुत समय लग जाएगा पूरा ऐसा गिनकर। और इसमें रूल आपका क्या रहेगा, चार आने के बाद पाँचवें पे ऐसे कवर करना है और फिर बारंबारता को हमें गिनना है, ठीक है। पहला प्रश्न ये रहेगा। उसके बाद आपका रहेगा सबसे कम बार, तो हमें पहला क्वेश्चन करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम दूसरा क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि इसने पूछा है सबसे कम बार और सबसे अधिक बार आने वाले स्वर को लिखें और इसका अंतर निकालें, जो कि आंकड़ों का परिसर होगा, ठीक है। ये मैंने आपको सिखाने के लिए बनाया था। जब हमने पूरी गिनती करी बच्चों तो हमने पाया ए जो है वो बत्तीस बार आया। तो देखो कैसे बना, पाँच पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस और दो बत्तीस। ये आया सत्ताईस बार, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस और दो सत्ताईस। आई आया पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस और तीन अट्ठाईस, पाँच दस पंद्रह बार, यू आया छः बार। इतनी बार इन संख्याओं की आवृत्ति हुई, ठीक है। उसके बाद पूछा गया है कि सबसे कम बार और सबसे अधिक बार आने वाले स्वर को लिखें। तो सबसे कम बार कौन सा आया? आपका यू आया, और सबसे अधिक बार ए आया, यानी बत्तीस माइनस छः, ये इसका परिसर हो जाएगा। तो आप बत्तीस अंक माइनस छः अंक, और इसमें बत्तीस में से छः गए बच्चों तो कितना बचा, बारह में से छः गए छब्बीस, छब्बीस इसका परिसर आ गया, ठीक है। ये आपका परिसर है। उसके बाद अगला प्रश्न है, तो परिसर निकालना आपने सीखा किस तरीके से करते, अधिकतम में से न्यूनतम निकाला जाए। स्वर ए तथा आई की संख्याओं का अनुपात, अब ए और आई का अनुपात निकालना है। ए आपका कितनी बार आया था बच्चों? ए आया था हमारा कितनी बार था ए? बत्तीस बार। और आई कितनी बार था? अट्ठाईस बार। चेक करें एक बार। आई है हमारा अट्ठाईस बार, ए है बत्तीस बार। तो ये हमने लिख दिया। अब इसका अनुपात करना है। चार के पहाड़े से दोनों चले जाते हैं, चार अट्ठे बत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस, बस इससे ज़्यादा ये और सरल हो नहीं सकता। ठीक है, तो दूसरे का ये दूसरा क्वेश्चन, ये पहला, ये दूसरा, और ये सूची बनाई है, ये हमने यहाँ कर दिया। तो मंडल आर्ट में बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हो गए बच्चों। देखो, पहले तुमने आकृतियों की पहचान करी, फिर मिलान चिन्ह द्वारा तुमने मिलान चिन्ह सारणी बनानी सीखी आपने, फिर आपने दंड आलेख बनाना सीखा, उसके बाद सिक्किम के प्रश्नों में आपने ए ई आई ओ यू ढूंढे कितनी बार हैं, कितनी बार ढूंढे, मिलान चिन्ह द्वारा काम किया, और उसके बाद परिसर निकालना सीखा कि परिसर अधिकतम से न्यूनतम अंक निकाला जाता है, अधिकतम आंकड़े में से न्यूनतम आंकड़ा, और उसके बाद आपने अनुपात भी निकाला। अच्छा, अगला क्वेश्चन है आपका 2011 की जनगणना के अनुसार छः लाख दस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर निवासियों के साथ सिक्किम भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य है। तो नोट करें, सिक्किम भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य है। सिक्किम की ऐतिहासिक जनसंख्या एक तालिका में नीचे दी गई है, यहाँ पे इसकी जनसंख्या दी गई है। जनसंख्या का माध्य और माध्यक निकालें। तो अब आपको इसकी तालिका को देखकर जनसंख्या का माध्य और माध्यक निकालना है। ठीक है, और पीछे वाले क्वेश्चंस में आपने सिक्किम के बारे में क्या पढ़ा था, यहाँ पे बहुत कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें थी कि सिक्किम की एक तो कैपिटल आपने पढ़ी गैंगटॉक है, उसके बाद थर्ड हाईएस्ट, हाईएस्ट पीक इसकी इंडिया की कंचनजुंगा है, और ये थर्ड हाईएस्ट है अर्थ के ऊपर। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सिक्किम की जीके से रिलेटेड। ओके बच्चों, अब इस तालिका को हम देखें, इसको देखो, ये आपको दे रखी है तालिका कि उन्नीस सौ इक्यानवे में इतनी जनसंख्या थी, लगभग है ये हज़ार में, हाँ एक सौ अड़तीस हज़ार, उन्नीस सौ इकसठ में हर दस साल में जनगणना करते रहे और हम देख रहे हैं कि बढ़ती जा रही है, एक सौ अड़तीस, एक सौ बासठ, दो सौ दस, तीन सौ सोलह, चार सौ छः, पाँच सौ इक्यावन और छः सौ ग्यारह। अब आप इसको माध्य और माध्यक निकालना है। तो माध्य निकालने का क्या तरीका होता है, सभी जो भी आपको आंकड़े दिए उन सबको जोड़ दो और जितने आंकड़े दिए उससे भाग करो, यानी इन सब संख्याओं को जोड़ दो। और ये संख्याएं कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात से भाग करो। तो हमने क्या किया, माध्य के लिए सभी संख्याओं का योग और कुल संख्या से भाग कर देना है। ये बटा का निशान लगाए ना भाग के लिए, तो सारी संख्याएँ लिख दी, सात से भाग किया, सारी संख्याओं का जोड़ इतना आया, इसको सात से भाग करेंगे। आप सभी को सात से भाग करना आता होगा ना, आप मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताएंगे कि आपको ये भाग करने आते हैं कि या मैं ये भाग करके दिखाऊं। सातवीं के बच्चों के लिए मैं मान रही हूँ कि ये भाग आपको करने आते हैं। इस तरीके से सात चौक अट्ठाईस, चार, चार अकेली संख्या नहीं काम चलेगा तो ज़ीरो लगा के दशमलव लगा के एक और हो गया, अब चार सात पंजे पैंतीस, इस तरीके से तुम्हारा ये प्रश्न चला है। ठीक है, ये तुम्हारा भाग हो गया, इतना तुम्हारा आ गया हज़ार, ये तुम्हारा आया किसमें, माध्य निकला इतने लगभग हज़ार में।
ठीक है, इतना हज़ार। ओके, अब इसका हमें निकालना है माध्यक। ये हमने निकाला माज आ, क्या निकाला? माध्य। माध्य कैसे निकालते हैं? सभी संख्याओं को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर लो। आरोही में लगाओ या अवरोही में लगाओ, हमने सारे को आरोही क्रम में लगा रखा है, यानी बढ़ते क्रम में। अब इसका बीच ढूंढना है। अब आप देखो एक दो तीन संख्या इधर है, तीन संख्या इधर है, इसके बीच की संख्या क्या है? तीन सौ सोलह, तो उसका माध्यक हो जाएगा तीन सौ सोलह। ये उत्तर है, ये माध्यक हो गया। ठीक है, हो गया। अब हम इन क्वेश्चंस को देखते हैं। यहाँ पर हमें दिया गया है, नीचे दिल्ली और सिक्किम का दंड आलेख दिया गया है, जो भूमि क्षेत्र समुद्र तल से ऊंचाई, भूमि क्षेत्र को दिखा रहा है, समुद्र तल से ऊंचाई, औसत तापमान, न्यूनतम तापमान का प्रतिनिधित्व करता है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सिक्किम का औसत तापमान और ये, चलो क्वेश्चंस बाद में देखेंगे, पहले हम देखते हैं। ये नीला रंग जो है दिल्ली को दिखा रहा है और ये रंग सिक्किम को दिखा रहा है, तो ये दिल्ली के लिए है, ये सिक्किम के लिए। यहाँ पे दिया है लैंड एरिया, ये लैंड एरिया दे रखा है, यानी जो वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र है ना, इस क्वेश्चन में हमें ये देखना होगा। लैंड एरिया, भूमि, वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र का अंतर। तो यहाँ पर तुम ये देखोगे सत्तर दशमलव नौ छः में से ये हटाओगे, सत्तर दशमलव नौ छः में से चौदह दशमलव आठ चार घटाना है, तो तुम्हारा इसका उत्तर आ जाएगा वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र का अंतर, इसको देख के, क्योंकि ये लैंड एरिया दिखा रहा है, है ना। ये देखो दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर, तो सत्तर दशमलव नौ छः के बराबर उसमें आ रहा है। और ये तुम्हारा height above sea level, sea level से ऊंचाई, तो इसके अंदर तुम्हारी सिर्फ सिक्किम की दिखाई गई है। और यहाँ पर मैक्सिमम टेम्परेचर, इनका अधिकतम तापमान दिखाया गया। ये देखो, ये आपका दिल्ली का तापमान है अड़तालीस तक जाता है, ये हमारा सिक्किम का तापमान तीस तक जाता है। तो सिक्किम में बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती क्योंकि वो ऊंचाई पर है, है ना। उसके बाद एवरेज सी, यानी कि एवरेज टेम्परेचर, एवरेज सेल्सियस में टेम्परेचर दे रखा है, तो सेल्सियस या सेंटीग्रेड इसको बोलते हैं। ये दिल्ली का तापमान है पच्चीस एवरेज है और यहाँ अट्ठारह है। तो ये जो पूछा गया सिक्किम का औसत तापमान, तो सिर्फ सिक्किम पूछा है, तो इसके लिए हमारा ये उत्तर आ जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमारा ये उत्तर रहेगा अट्ठारह, और इस क्वेश्चन को करने के लिए इन दोनों का हम अंतर निकालेंगे। ठीक है, और आखिरी में हमें क्या दिया है, बस। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई। अच्छी एक्सरसाइज थी ना, वर्कशीट मुझे बहुत अच्छी लगी कि बड़े अच्छे क्वेश्चन बनाए गए हैं सिक्किम से रिलेटेड। इस सारी वर्कशीट को तुम ना, तुम्हारी टीचर्स ने जो भी कुछ काम दिया है, या नाइन्थ के बच्चे तुम्हारे भाई बहन हैं, वो भी इन प्रश्नों को इस्तेमाल कर सकते हैं अपना सिक्किम का प्रोजेक्ट बनाने में। कोविड संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी आपके लिए एक निर्देश है कि नियमित रूप से आप अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएँ।
चलो इन प्रश्नों के उत्तर हम अच्छे से देख लेते हैं। ये माध्य और माध्यिक का उत्तर हो गया और ये तुम्हारा सिक्किम का औसत तापमान हो गया अठारह डिग्री सेंटीग्रेड। इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो, अट्ठारह डिग्री सेल्सियस। ओके, वर्ग किलोमीटर पर भूमि क्षेत्र का अंतर, इन दोनों को घटाना है। घटाना कैसे किया जाता है? इस संख्या को ऊपर लिखा, नीचे लिखा, दशमलव के नीचे दशमलव आना चाहिए। छः में से चार गए दो, नौ में से एक गया आठ, दस में से चार, ये बहुत आसान है, छप्पन दशमलव एक दो। सारी वर्कशीट कंप्लीट हो गई बच्चों। इसको वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो और आप सभी अपना ध्यान रखिए, खुश रहें। नमस्कार, बाय बाय।